तो भाई मैं और चाचा इसी कमरे में सोए। हम लोग रात आए थे बुआ जी के यहाँ। बड़ी बुआ जी बीमार थी तो उनको देखने मैं जा रहा हूँ नीचे।
तो आज के लिए इनकी कैमरामैन मैं हूँ और हमारे ब्लॉग्स की भी कैमरामैन मैं ही हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों आज फिर मैं एक बार आ गया हूँ आपके बीच। अब जो मेरी ऑडियंस है ना, जो मेरा चैनल वॉच करते हैं, उन्हें पता है कि भाई मैं बिना वजह कोई वीडियो नहीं बनाता। अभी आपने एक क्लिप देखी जहाँ पे भतीजा फिर से पहुँचा अपनी बड़ी बुआ के घर और उसने खुद अपने मुंह से कहा कि भाई बड़ी बुआ की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर आया हूँ। अब दोस्तों आखिर क्या है माजरा और अंशु और फिर से उसका बड़ा भाई क्यों पहुँचे यहाँ पे शिवपुरी, पूरी बात आपको बताएंगे। सब कुछ सामने आ गया और कुछ ऐसे खुलासे करने वाला हूँ आज जिससे आप अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाएंगे, आंख मलते रह जाएंगे। दोस्तों इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दो, क्योंकि दोस्तों ऐसे व्लॉग्स और ऐसे क्लिप्स में लेकर आता हूँ सिर्फ आपके लिए। और comment सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों मुझे एक बात बताओ, अब यहाँ पे जो अंशु है और यहाँ पे उसका जो बड़ा भाई है, जो उसने खुद स्वीकार किया है कि भाई आज मैं आया हूँ यहाँ पे, रात को आया था वो चाचा जी के साथ वहाँ पर रुकने वाला है वो, क्योंकि उनकी बड़ी बुआ की तबीयत ठीक नहीं। अब सवाल उठता है कि आपके मन में सवाल आएगा कि भाई आखिर ये क्लिप मेरे पास आई कहाँ से। सबसे पहले आपको बता दूं कि अब रेगुलरली यहाँ पे व्लॉग्स आएंगे अंकल आंटी के, ऐसा बताया गया है। लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है वो भी हमें समझ आएगी, लेकिन ऐसा बताया गया है। किसने बताया है? भतीजे ने बताया। अब दोस्तों आप देख रहे थे कि काफ़ी टाइम से अंकल आंटी के व्लॉग्स आने बंद हो गए, जिसको अपलोड किया करता था उसका पड़ोसी। आप ये बात तो जानते ही, मैं भी जानता हूँ। अब काफ़ी दिन से वो व्लॉग्स नहीं आ रहा है और वो खुद अपने पर्सनल लाइफ के ऊपर, अपनी फैमिली के ऊपर वीडियो बना रहा है। अगर आप उसके चैनल को देखते होंगे और आपको पता ही होगा। अब सवाल ये उठता है कि भाई जो इंसान प्रॉमिस करके गया था कि भाई मैं अंकल आंटी के व्लॉग्स डालूंगा, वो क्यों नहीं डाल रहा है? क्योंकि इसकी वजह ये है, उसने एक बात बोली थी, हम उसे बुरा नहीं कह रहे, वो भी अच्छा इंसान था, बुरे वक्त ने उसने अंकल आंटी का साथ दिया था, बहुत ही अच्छा इंसान है। लेकिन अब यहाँ पे वो व्लॉग्स क्यों नहीं डालेगा अंकल आंटी का? क्योंकि उसकी जिम्मेदारी यहाँ पे ले ली भतीजे ने।
लेकिन अब भाई जो भतीजे का चैनल था, मैं आपको बता दूं, वो तो बंद कर दिया उसने, लेकिन अब उसने शुरू किया है एक नया चैनल। अब ये जो व्लॉग आप देख रहे हैं ना, उसके नए चैनल पर अपलोड हुआ है। और यहाँ पे उसने ये बात भी कही, बुआ का रेगुलर वीडियो अपलोड करूंगा। क्यों करूंगा? क्योंकि कुछ दिन वो वहां पर ही रह रहा है। अब दरअसल आपको बता दें, ये सब तो एक बोलने की बातें हैं। हो सकता है कि भाई बुआ जी बीमार हो, लेकिन मेन मकसद, अगर मैं आपको इस कुछ सामने में आपको एक क्लिप्स दिखा देता हूँ, उसमें आपको ज़्यादा समझ में आएगा। मतलब उनकी जो बड़ी बहन है, मतलब भतीजे की जो बुआ है, उनकी बड़ी बहन है, वो भी यहाँ पर आई हुई है, साथ में अंशु भी यहाँ पर आई हुई है। यहाँ पे गैदर होने का एक बहुत बड़ा मकसद सामने आया है, वो ये है कि भाई ये मीटिंग इसलिए की जा रही है कि मथुरा वाले घर के ऊपर एक डिसीजन लेना, मथुरा वाले घर के ऊपर यहाँ पे एक फैसला करने के लिए ये सब यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। वरना बुआ जी तो बीमार काफ़ी बार होती हैं, अंकल जी हैं देखने के लिए, साथ ही जो पड़ोसी है वो भी दावा करता है कि भाई मैं यहाँ पर अंकल आंटी को देखने के लिए हैं। उसने काफ़ी फ़ोटोज़ वगैरह भी अपलोड की थी कोरोना की, आपने देखी होगी, जब वो राजवीर सूरज के साथ बेसिकली उनको सपोर्ट किया करता था, बराबर।